तो finally Purnia University UG first merit list जारी कर दिया है बीकॉम वाले स्टूडेंट का, वहीं पर वोकेशनल कोर्स वाले स्टूडेंट का भी जारी कर दिया है बीसीए एंड बीबीए कोर्स वाले स्टूडेंट का। आज के इस वीडियो में जानेंगे क्या रहेगा फर्स्ट merit list के अनुसार नामांकन प्रक्रिया और कौन-कौन से कागजात लगेंगे। जो भी छात्र छात्राओं का बीकॉम, बीबीए एंड बीसीए में नाम आया हुआ है, रैंक कार्ड को आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया जानेंगे, कब से कब तक नामांकन प्रक्रिया का डेट है, क्या रहेगा लास्ट डेट, नामांकन में कौन-कौन से आवश्यक कागजात लगेंगे, स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। ऑफिशियल वेबसाइट को आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, यह नोटिफिकेशन आज यानी कि 24 नवंबर को जारी किया गया, आप स्टेप बाय स्टेप से पढ़ भी सकते हैं। तो चलिए गूगल पे चलते हैं। गूगल पे आते ही आपको सर्च करना है स्टडी एग्जाम 399। जैसे ही सर्च कीजिएगा सबसे ऊपर वाले वेबसाइट स्टडी एग्जाम 399.com, आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आइएगा, थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा, मोबाइल से कर रहे हैं डेस्कटॉप साइट कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यूनिवर्सिटी अपडेट वाले ऑप्शन पे आ जाइएगा। आने के बाद या एडमिशन वाले सेक्शन पे आपको आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, Purnia University UG part 1 first merit list and cut off list जारी कर दिया। एडमिशन वाले सेक्शन पर भी आपको देखने को मिलता। सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर Purnia University part 1 first merit list admission related पूरी जानकारी आपको समझने को मिल जाएगा। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट में यहाँ पर देख सकते हैं बीसीए वालों का डेट, वहीं पर देख सकते हैं बीकॉम वालों का डेट एंड वोकेशनल कोर्स वालों का डेट यहाँ पर एक साथ मेंशन किया गया। 25 तारीख यानी कि कल से आप लोग एडमिशन ले सकते हैं 1 दिसंबर, जी यहाँ पर 1 दिसंबर 2021 तक आप लोग एडमिशन करा सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और भी अन्य जानकारी यहाँ पर कॉलेज का लिस्ट भी आपको पूर्णिया यूनिवर्सिटी का सभी देखने को मिलता है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पर आप ऑफलाइन एडमिशन में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा, जो भी छात्र छात्राओं का फर्स्ट merit list में नाम आया हुआ उन्हें ऑफलाइन जाकर उसी कॉलेज में एडमिशन लेना है जिस कॉलेज में आपका एडमिशन जो है रैंक कार्ड पर नाम लिखा हुआ उसी कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना है। तो कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा, यहाँ पर जो एक लिस्ट बना दिया गया, इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको लेके जाना है, एडमिशन करा लेना। उसके बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट्स भी लिखे गए, नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, इंपॉर्टेंट लिंक पे आएंगे, इंपॉर्टेंट लिंक पे आइएगा, डायरेक्ट आप लोग यहाँ से रैंक कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं पर वोकेशनल कोर्स वाले स्टूडेंट यहाँ से merit list check कर पाइएगा एंड ओनली फॉर बीकॉम वाले स्टूडेंट यहाँ से कर पाइएगा, बीएससी वाले स्टूडेंट यहाँ पर कर पाइएगा। बीए का जो है आप अब तक जो है लिंक एक्टिवेट सुन है, यानी कि merit list जारी नहीं किया गया है। जैसे ही जारी किया जाएगा इस वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं बीकॉम एंड वोकेशनल कोर्स का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। वहीं पर फर्स्ट merit list का अब तक जो है कट ऑफ लिस्ट जारी नहीं किया गया है। आप लोगों को साफ साफ बता दें, क्योंकि अब तक जो है सिर्फ और सिर्फ जो merit list जारी किया गया है, कट ऑफ लिस्ट जारी नहीं किया गया। जैसे ही कट ऑफ लिस्ट जारी होता है यहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। तो लगातार आपको study exam three nine nine dot com के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, विजिट करके देखते रहना है। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। रैंक कार्ड डायरेक्ट डाउनलोड करना है तो क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ से आप जो है चेक कर पाइएगा। यहाँ पर आपको रजिस्टर, यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा या इक्कीस जी करके आपके पास जो भी नंबर है इसको छोड़ देना है या एक साथ डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, इधर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च बार का, सर्च कर लीजिएगा, या नहीं तो आप जो है डायरेक्ट वोकेशनल कोर्स या यहाँ पर कहीं पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स फिलअप करना होगा, जैसे कि mobile number, password, captcha code डालना है। उसके बाद लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं नीचे आना है, नीचे आकर आपको रैंक कार्ड का एक डाउनलोड करने का बटन मिल जाएगा। डाउनलोड खुद से आप लोग कर सकते हैं रैंक कार्ड। हमारे पास किसी भी स्टूडेंट का डिटेल्स नहीं है, इसीलिए एक वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। अगर आप लोग कमेंट करते हैं कि सर एक स्पेशल वीडियो बनाइए कैसे आप लोग रैंक कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना यूजर आईडी, पासवर्ड यानी कि मोबाइल नंबर, पासवर्ड शेयर कर सकते हैं, एक स्पेशल वीडियो बना देंगे। लेकिन जो भी स्टूडेंट डिटेल्स शेयर कीजिएगा उनका पर्सनल डिटेल्स वीडियो में हाइड कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को घबराना नहीं है कि वीडियो बनाएंगे तो पूरा नंबर जो है पब्लिक हो जाएगा, ऐसा कोई भी बात नहीं है। आपका पर्सनल डिटेल्स सारा चीज़ हाइड कर दिया जाएगा, एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाएगा और स्पेशल तरीके से आप लोगों को बता दिया जाएगा कैसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर सारा चीज़ डालिएगा रैंक कार्ड के लिए। उसके बाद नीचे डाउनलोड रैंक कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना, डाउनलोड कीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद जो है आप लोगों को कुछ इस तरह से ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा, यानी कि इस तरह से रैंक कार्ड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और यहाँ से नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद यहाँ पर डेट मेंशंस रहेगा, उसके बाद कॉलेज मेंशंस रहेगा, उसी कॉलेज में जाकर इतने डेट के अंदर एडमिशन आप लोगों को ले लेना है। तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। अगर फिर भी कोई डाउट्स रहता है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जरूर ज्वाइन हो सकते हैं। पूर्णिया यूनिवर्सिटी का स्पेशल टेलीग्राम ग्रुप भी है, वहां पर भी आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। और भी अन्य लिंक आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो संबंधित कोई भी सवाल कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।